Good morning everyone, welcome to civil services study. देखिए, यूपीपीएससी आयोग ने जो है यूपी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2021 की डेट जो है वो जारी कर दी है और इस बार समीक्षा अधिकारी की परीक्षा होगी। ठीक है, तो कैलेंडर जारी किया है ये, इसको देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसको डाल दूंगा इसका पीडीएफ। ठीक है, अब हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि पीसीएस की डेट कब है। कल पंद्रह तारीख को जो है ये जारी किया गया है विज्ञप्ति शाम को। अब देखिए, अभी जो परीक्षा हुई थी 2020 में पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा और साथ ही जो एक पेपर और होता है उसके सहायक वन संरक्षक, मतलब उसी में ही होता है, ऐड करना होता है फॉर्म के टाइम कि आप दोनों को दे रहे हो, मतलब एक ही प्रीलिम्स से जो है दोनों को काम हो जाता है। तो इनकी मुख्य परीक्षा भी होनी है। ठीक है, तो सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा कब होगी? हिंदी में इसको बोलते हैं सम्मिलित राज्य स्लैश प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा। ठीक है, यानी अपर सबॉर्डिनेट मेंस एग्जामिनेशन 2020, ये 21 जनवरी 2021 से शुरू होगा, पाँच छः दिन बाद। और सहायक वन संरक्षक या क्षेत्रक अधिकारी की मुख्य परीक्षा जो है वो 13 फरवरी 2021 से यानी अगले महीने होगी। कोई विधिक्षण अधिकारी की परीक्षा है स्क्रीनिंग, वो मार्च में है इनकी। प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज की स्क्रीनिंग परीक्षा है वो अप्रैल में है। प्रधानाचार्य श्रेणी सेकंड की कोई परीक्षा है वो 23 मई में है। कोई सम्मिलित राज्य कृषि सेवा प्रारंभिक परीक्षा है वो 30 मई 2021 को है। अब ये है इम्पोर्टेंट अपने लिए, सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2021 तथा सहायक वन संरक्षक या क्षेत्र का अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा यानी यूपी पीसीएस का प्रीलिम्स कब होगा? 13 जून 2021 को। और यूपीएससी सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा कब है? 27 जून 2021 को, यानी 2020 की तरह ही आगे पीछे हैं, लगभग देखा जाए तो 15-16 दिन शेष हैं। तो जो भी विद्यार्थी दोनों की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों की तैयारी में लग जाइए। ठीक है, समय कम है। और पीसीएस देना चाहते हैं तो 13 जून के लिए पढ़िए और यूपीएससी केवल देना चाहते हैं तो 27 जून के लिए। ठीक है, अब ये प्रारंभिक परीक्षा होगी तो इसकी मुख्य परीक्षा भी होगी, वो कब होगी? तो देखिए, इसकी मुख्य परीक्षा भी इसी साल है यानी 2021 को। कब है? यह है सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा, यह है 3 अक्टूबर 2021 को। ठीक है, तो अच्छे से तैयारी कर लीजिए, सिलेक्शन ले लीजिए। एक चीज़ और, समीक्षा अधिकारी की भी परीक्षा हो रही है इस बार। देखिए, पहले समीक्षा अधिकारी यूपी का हर साल होता था, 14 में से 15 में हुआ, 14 में हुआ, 15 में हुआ, 16 में हुआ, ठीक है, फिर 17 में भी हुआ है।
लेकिन सोलह का लीक लूक हो गया तो उसका जो है कैंसिल कर दिया गया। फिर सत्रह, अठारह, उन्नीस का वेट करके अभी उसको बीस में कराया था, ठीक है। सत्रह का इन लोगों ने कंप्लीट कर दिया है, सत्रह का मेंस तक का रिजल्ट आ गया है, ठीक है, क्योंकि इसमें इंटरव्यू तो हटा दिया है। तो समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, इसकी प्रारंभिक परीक्षा कब है 2021 की? एक अगस्त 2021 को। अब इसकी मुख्य परीक्षा कब है? इसकी मुख्य परीक्षा इसी साल है, कब है? अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस, यानी अठारह दिसंबर दो हज़ार बारह को, ठीक है। तो इनका जो है आप तैयारी करते रहिए, टेस्ट सीरीज साथ साथ चलाई जा रही है। समीक्षा अधिकारी की भी स्टार्ट कर देंगे कुछ समय बाद। देखिए समीक्षा अधिकारी जो है और सहायक समीक्षा अधिकारी, इसमें मिथ रहता है कुछ स्टूडेंट को कि ओ लेवल और टाइपिंग का चक्कर। देखिए ये जो समीक्षा अधिकारी है ये राजपत्रित है, ग्रेजुएशन चाहिए इसके लिए, ना ओ लेवल चाहिए ना आपको टाइपिंग आनी चाहिए। लेकिन ये जो सहायक समीक्षा अधिकारी, इंग्लिश में बोलते हैं इसको R O A R O, ठीक है, मतलब रिव्यू ऑफिसर और असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर, ठीक है। ये सचिवालय वाला, एक वो होता है हाई कोर्ट वाला, वो अलग ही अलग है, ठीक है। तो सहायक समीक्षा अधिकारी ये वाला जो है, इसके लिए आपको ओ लेवल का डिप्लोमा चाहिए। ओ लेवल एक कंप्यूटर कोर्स होता है एक साल का, वो चाहिए, और साथ ही चाहिए टाइपिंग। इसकी कट ऑफ इतनी कम जाती है, हद कम जाती है, मान लीजिए बयानवे नंबर, और इसकी जाएगी कितनी, एक सौ तीस या एक सौ बत्तीस, ठीक है। इसमें वन थर्ड की माइनस मार्किंग भी याद रखना। अगर आप कैटेगरी से आते हैं तो और फ़ायदा मिलेगा, फिर तो बयासी, चौरासी, अट्ठासी इस तरह से जाती है, ठीक है। तो बहुत कम कट ऑफ जाती है अगर किसी के पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट है, ओ लेवल का डिप्लोमा है कंप्यूटर का, और आपको टाइपिंग आती है हिंदी की, तो बहुत आसान है यूपी पीसीएस से ये सहायक समीक्षा अधिकारी बनना, और सैलरी भी बहुत अच्छी है, ठीक है। और बाकी इसके लिए जो है हल्की सी कट ऑफ इससे तो ज़्यादा ही होगी थोड़ी, क्योंकि ना इसके लिए ओ लेवल चाहिए आपको और ना ही इसके लिए चाहिए क्या, टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। राजपत्रित तक रजिस्टर्ड है ऊपर से। तो तैयारी करते रहिए। कोर्स सेम है यूपी पीसीएस वाला, इसका भी समीक्षा अधिकारी का, बस कुछ पंद्रह से सोलह प्रश्न जो है, दो तीन मैथ, एक दो रीजनिंग, ठीक है, इस तरह से आ जाते हैं इसमें, इस वाले में। और हाँ, हिंदी आती है इसमें, साठ नंबर की हिंदी, साठ क्वेश्चन आएंगे, सात नंबर, साठ नंबर के आएंगे। एक सौ बीस का जीएस का होता है, ठीक है, हाँ सॉरी, एक सौ चालीस का जो है जीएस का पेपर होता है। इस एक सौ चालीस में से ही कम से कम पंद्रह से सोलह प्रश्न जो है रीजनिंग वीजनिंग के आ जाते हैं, मतलब एक तरह से छोटा सा सी सेट इसी के साथ आ जाता है, बाकी सारी जीएस है। और साठ प्रश्न में से साठ नंबर के, इसमें छः टॉपिक हैं केवल, और छः टॉपिक बता देंगे, बताया भी है कई बार। जैसे कि दस प्रश्न इसमें आते हैं दस प्रश्न इसमें आते हैं विलोम शब्दों के, और दस प्रश्न आते हैं इसमें तत्सम तद्भव, और दस प्रश्न आते हैं इसमें विशेष विशेषण, और दस प्रश्न आते हैं इसमें वाक्य शुद्धि वगैरह। ठीक है, तो यही आता है। एक एक टॉपिक से दस सवाल आएंगे और छः ही टॉपिक है केवल। ऐसा नहीं है कि सब कुछ भरा पड़ा, पैसे वैसे आता, पैसे वैसे नहीं आता। तो ये था कैलेंडर। और विशेष परिस्थितियों में जो है एक नीचे भी टैग मार दिया है कि इसको परिवर्तित किया था, लेकिन बहुत विशेष परिस्थितियों में। अब पिछले साल एक विशेष परिस्थिति हो गई थी कोरोना की महामारी, जिससे हर एग्ज़ाम की डेट चेंज हुई। ठीक है, उसने तो बड़े बड़ी चीज़ें चेंज कर दी। तो चलिए अच्छे से इसको देख लीजिएगा, चाहे तो इसको डाउनलोड करके जहाँ भी आप पढ़ते हो उस टेबल पर चिपका देना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर लेना। धन्यवाद। टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है, उसका लाभ उठाते रहिए।